13 दिसंबर की कुछ मुख्य खबरों पर नजर डालते हैं। कनाडा के अल्बर्टा में 24 वर्षीय Sikh युवक की हत्या। पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान पर हमला करने वाले आरोपी को 10 दिन की पुलिस रिमांड में भेजा गया। बिहार विधानसभा का शीतकालीन सत्र आज से शुरू हो रहा है। चीन पर विश्वास नहीं कर सकते, लैक पर बने patrolling point defence expert Praful Bakshi. Assam के सीएए विवाद को लेकर सुप्रीम कोर्ट में आज होगी अहम सुनवाई। भारत चीन तनाव पर सदन में हो चर्चा, पीएम मोदी जारी करे बयान खड़गे। उत्तर कर्नाटक की 13 से 15 सीटों पर चुनाव लड़ सकती है ओवैसी की पार्टी। आइए कनाडा में Sikh युवक की हत्या और बिहार विधानसभा के सत्र शुरू होने के समाचार को विस्तार से जानते हैं। पहले कनाडा में Sikh युवक की हत्या। कनाडा के अल्बर्टा प्रांत में भारतीय मूल के एक 24 वर्षीय Sikh युवक की गोली मारकर हत्या कर दी गई। कनाडा में इस महीने इस तरह की यह दूसरी घटना है। एडमोंटन पुलिस की एक विज्ञप्ति में कहा गया है कि युवक की पहचान सनराज सिंह के रूप में हुई। तीन दिसंबर की रात एडमोंटन में गोली चलने की सूचना के बाद पुलिस घटनास्थल पर पहुँची थी। घायल अवस्था में सिंह एक वाहन में बैठे हुए थे। आपातकालीन चिकित्सा सेवा के पहुँचने तक उनकी मौत हो गई। प्रेस विज्ञप्ति में बताया गया कि अंत्य परीक्षण रिपोर्ट के मुताबिक सिंह की हत्या की गई है। इससे पहले कनाडा के ओंटारियो प्रांत में 3 दिसंबर को 21 वर्षीय Sikh महिला पवनप्रीत कौर को हमले में गोली मार दी गई थी। नवंबर माह में भी महकप्रीत सेठी की ब्रिटिश कोलंबिया प्रांत में उच्च विद्यालय की पार्किंग में चाकू मारकर हत्या कर दी गई थी। अब बात करें हैं बिहार विधानसभा की। आज से बिहार विधानसभा का शीतकालीन सत्र शुरू हो रहा है। ये शीतकालीन सत्र कई मायनों में खास है। इस सत्र में विधिवत रूप से भाजपा विपक्ष के रूप में सत्तारूढ़ दल के सामने रहेगी। दरअसल, जब नीतीश कुमार एनडीए से महागठबंधन में गए थे तो बहुमत जुटाने की प्रक्रिया में भाजपा विपक्ष की भूमिका में थी, लेकिन अब पहली बार एक पूरे सत्र में भाजपा विपक्ष की भूमिका में रहेगी। इसको लेकर भाजपा ने तैयारी भी की है। आइए जानें क्या है भाजपा का प्लान। भाजपा विधायक व पूर्व मंत्री नितिन नवीन ने कहा है कि इस सत्र में सरकार को कई मसलों पर घेरने की तैयारी है। तीन ऐसे मसले हैं जिसके आधार पर वो जदयू और राजद को घेरेगी। पहला, नियुक्ति पत्र को बांटने को लेकर सरकार को घेरने की तैयारी की जा रही है। बीजेपी का आरोप है कि पूर्व की सरकार में यह नौकरियाँ हो चुकी थी। सरकार अपना कॉलर टाइट करने के लिए यह नियुक्ति पत्र बांट रही है। इस मसले पर सदन के अंदर और बाहर हंगामा होने के आसार हैं। दूसरा मुद्दा विकास का है। 2005 में एनडीए की सरकार बनी थी तो लालू राबड़ी सरकार का हवाला देकर सरकार में आए थे। फिर 15 साल बाद उन्हीं के साथ आकर अब विकास की चर्चा नीतीश कुमार नहीं करते हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अब सात निश्चय की चर्चा नहीं करते हैं। विकास के मुद्दे से सरकार अब बिल्कुल उतर चुकी है। तीसरा मुद्दा है कानून व्यवस्था, जिससे 2005 में एनडीए सरकार की साख बनी थी। अब वो साख भी खत्म हो चुकी है। नीतीश कुमार के सामने क्रेडिबिलिटी क्राइसिस है। भाजपा इन सभी मुद्दों पर सरकार को घेरे।